JyotiShenai जी, इनका सवाल है कि ऐसा क्यों होता है कि जो लोग अच्छा काम नहीं करते, अच्छा कर्म नहीं करते, वो हमेशा आनंदित रहते हैं, बुरे होते हैं फिर भी आनंदित रहते हैं, उनका हमेशा अच्छा अच्छा होता है। और जो लोग हमेशा अच्छा करते हैं, लोगों का भला करना चाहते हैं, हमेशा अच्छे जीवन से अच्छे ढंग से जीते हैं, उनका हमेशा बुरा होते रहता है। ऐसा क्यों होता है? ये जो आपका सवाल है, ये सवाल ही थोड़ा आधा अधूरा है। जो लोग हमेशा दूसरे का बुरा नहीं करते, अच्छा करते हैं, उनका भी बुरा होते रहता है, ऐसा नहीं है। ये कोई सामान्य नियम नहीं है। एक आधे व्यक्ति के बारे में ऐसा हो सकता है कि वो कभी किसी का बुरा नहीं चाहता, किसी का बुरा नहीं करता, हमेशा अच्छे ढंग से जीता है, प्रामाणिकता से जीता है, कभी किसी का बुरा मन से भी नहीं चाहता है, लेकिन उसके जीवन में लगातार बुरी चीज़ें घट रही हैं। तो ये चांस फैक्टर होता है, ऐसे पूरे जिंदगी भर नहीं होता है। हो सकता है कि एक समय लगातार दो चार कैलेमिटीज, दो चार गलत चीज़ें आपके जीवन में घट जाए। अब उसके पीछे लोग अलग-अलग कारण ढूंढने की कोशिश करते हैं। साढ़े साती लगी क्या, शनि का प्रकोप, प्रकोप है क्या, या फिर राहु केतु का प्रकोप है क्या, ये भी चीज़ें ढूंढने की कोशिश होती है, लेकिन उसमें कोई तथ्य नहीं होता। चांस फैक्टर है। आपके जीवन में जीते वक्त कुछ चीज़ें ऐसे घटती है जो आपके परे होती हैं। भाई मैं रास्ते से चल रहा हूं, मैं अपने रास्ते से ठीक ढंग से चल रहा हूं, मैं कोई गलत काम नहीं कर रहा हूं रास्ते से चलते वक्त, लेकिन कोई तो भी एक आधा व्हीकल वाला जो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाता है, मुझे ठोक देता है। अब मेरी कोई गलती नहीं, इसके बावजूद उसने ठोक दिया है। उसके कारण जो मेरा नुकसान होना है वो तो होना ही वाला है। ये आपके जीवन के एक्सीडेंट्स हैं। क्योंकि हम अकेले नहीं जीते हैं, समाज में जीते हैं। समाज में अलग-अलग ढंग के लोग होते हैं। इस समाज में हमारी फैमिली भी आ गई, हमारा पति भी आ गया, साथी भी आ गया, माता-पिता भी आ गए, फैमिली के पास में रहने वाली दूसरी फैमिली आ गई जिसको हम नेबर्स कहते हैं, फिर पूरा समाज आ गया। इन सब का एक हिस्सा कर कर हम जीते हैं।
जैसे हमारे जीवन में एक्सीडेंट्स आते हैं, उसी ढंग से पॉजिटिव चीज़ें भी घटती है जिसमें हमारा कोई हिस्सा नहीं होता है, उसके हमको फायदे मिलते हैं। तो हमारे समाज में जीते वक्त हम समाज का हिस्सा होने के कारण कुछ चीज़ें जो हमारे परे हैं वो अच्छी घटती है और कुछ चीज़ें जो हमारे परे हैं वो बुरी घटती है। ये दोनों एक्सीडेंट्स हैं, इसमें कोई योजना नहीं है, पहले से डिसाइड कुछ नहीं है, इसमें नसीब की कोई बात नहीं है, लेकिन ये हमारे जीवन में घटते रहता है। अब मेरे जीवन के दो एक्सीडेंट्स हैं, काफ़ी एक्सीडेंट्स हुए लेकिन दो बहुत महत्व के, इसलिए मैं आपके सामने रखूंगा। एक एक्सीडेंट में पूना की ओर से कल्याण के रास्ते से, नगर वगैरह की ओर से कल्याण के रास्ते से मुंबई जा रहा था, कार चला रहा था। अचानक ट्रक आया, छोटा रोड था, कार मैंने नीचे ली, नया नया रोड बना था और रोड के किनारे जो भराव रखना चाहिए वहां पर कुछ रेत मुरुम डालना चाहिए, मट्टी डालनी चाहिए, वो डाली नहीं थी। इसलिए जैसी ही मैंने कार ऊपर ली वो उछली और उछलने के बाद में घूमकर मैं जिस दिशा में जा रहा था उसके अपोजिट दिशा में, दूसरे साइड में, और कार की भी दिशा अपोजिट हो गई थी, वो करीबन रोड से 35 फीट खोल खड्डे में जाकर गिर गई। कार पुरानी थी, उसका एक एक हिस्सा गिरता था। खेतों में काम करने वाले लोग दौड़कर आए जैसे ही कार नीचे गिरी, उनसे भी वो खड्डा था, गड्ढा था, वो 25 फीट खोल था, यानी 25 फीट गहरा था। लोगों ने बाहर निकालने की कोशिश की, मुझे तो कुछ हुआ नहीं। कार सीधी ऐसे उड़ के आराम से जाकर वो गड्ढे में गिर गई। गड्ढे में बहुत मड था, कीचड़ था, कार टूटी नहीं, फूटी नहीं, उसमें केवल दबी। ट्रैक्टर से निकालने की कोशिश की, ट्रक से निकालने की कोशिश की, नहीं निकल पाई। आखिरी में वो खेत में काम करने वाले लोग अंदर घुसे और उन्होंने कार को उठा के बाहर लाया और कार शुरू भी हो गई। लोग गांव में लेके गए। कई लोगों ने सुनाया कि यहाँ पर इतने इतने एक्सीडेंट हो गए, इतने इतने मर गए, आप बहुत भाग्यवान हो, आप बच गए हो। मैंने सबको चाय पिलाई। लोगों ने आग्रह किया कि भगवान के लिए कुछ करो, ये मंदिर है। धीरे से मैंने, बहुत जवान लोग थे, उनको परिचय दिया। सब लोगों ने बाकी लोगों को समझा दिया कि इस आदमी के पीछे मत लगो। मुझे कुछ नहीं हुआ, कार को कुछ नहीं हुआ।
कुछ सालों बाद मैं नागपुर गया, हमेशा कार लेकर जाता हूँ, लेकिन इस टाइम कार लेकर नहीं गया था क्योंकि एक ही वर्कशॉप था और मुझे वापस आना था। मेरी एक मित्र की छोटी स्कूटी लेकर मैं घूमने बाहर निकला। एक स्कूटर चलाने वाला अठारह साल का लड़का, अठारह भी नहीं हुए थे उसके पूरे, उसके पास कोई लाइसेंस भी नहीं था, उसने ठोक दिया। स्कूटी का केवल जो आईना होता है ऊपर का वो टूटा, बाकी स्कूटी को कुछ नहीं हुआ। मेरा दाहिना पैर डिसलोकेट हुआ। चार महीने मुझे हॉस्पिटल में गुजारने पड़े, डबल ऑपरेशन हुए। अब ये दोनों एक्सीडेंट मेरे जीवन के हैं। पहला एक्सीडेंट बहुत ही गंभीर था, पैंतीस फीट खोल गड्ढे में गिरा था कार के साथ में, कुछ नहीं हुआ। दूसरी बार रोड में एक्सीडेंट हुआ, तीन चार फीट से भी मैं नीचे नहीं गिरा, इतने कम अंतर से गिरा। इसके बावजूद मेरा दाहिना पैर एंकल डिसलोकेट हुआ, चार महीने हॉस्पिटल में गए। ये दोनों एक्सीडेंट्स हैं अपने जीवन के। अब इसमें कोई समय तय नहीं होता है। अब मैं कहूँगा मैंने तो कोई बुरा काम नहीं किया, फिर भी मेरे पैर का एक्सीडेंट हो गया और चार महीने उसके कारण आर्थिक नुकसान वगैरह जो जो हुआ, मेरा ही नहीं बाकी मेरे साथियों का भी नुकसान हुआ, वो बात सब अलग है। तो आपके जीवन में कुछ बातें ऐसी होती है जो आपके परे होती हैं, जिसमें आपका कोई भी गुनाह नहीं होता है, आपकी कोई गलती नहीं होती है, इसलिए आपको भुगतने पड़ते हैं। और कुछ चीज़ें आपके जीवन में ऐसे घटती हैं कि जिसमें आपका कोई सामर्थ्य नहीं होता है, जिसमें आपका कोई कष्ट नहीं होता है, आपकी कोई मेहनत नहीं होती है, इसके बावजूद आपको फायदे मिलते हैं। लेकिन आपने जो सवाल पूछा उसमें और एक बात है जो मैं आपके ध्यान में लाकर दूंगा। आप थोड़ा ज्यादा निगेटिव थिंकिंग करते हो। आपके जीवन में जो बुरी चीजें घटी है उसको ज्यादा याद रखती हो, और आपके जीवन में जो अच्छी चीजें घटी है उनको आप याद नहीं रखती हो। इस कारण आपको इस ढंग से महसूस होता है। ये हमारे जीवन की तरफ देखने का दृष्टिकोण है। मैं सलाह दूंगा, हर व्यक्ति को सलाह देता हूं, अपने आप को भी सलाह देता हूं कि आपके जीवन में जो अच्छा घटता है उसको बार-बार याद कीजिए और अपने आप को समझाइए कि मेरे जीवन में ऐसा अच्छा घटा है, ऐसा अच्छा घटा है, ऐसा अच्छा घटा है, आगे भी ऐसा अच्छा अच्छा घटेगा। और जो बुरा घटा है उसको एक्सीडेंट मानकर छोड़ दीजिए।
ये अगर आपके माइंड के एटीट्यूड्स आप निर्माण कर पाओगे तो आपको ये महसूस नहीं होगा कि मेरे जीवन में हमेशा बुरा बुरा होता है। जो व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अच्छा काम करती है, जिसका मन साफ होता है, उसको गिल्ट कॉम्प्लेक्स भी नहीं होता है, वो हमेशा आनंदी रह सकता है। जो व्यक्ति अपने जीवन में बुरा काम करता है, बुरे काम के जरिए पैसे प्राप्त करता है, बुरे काम के जरिए शायद आपको दिखेगा कि ये बहुत आराम से जी रहा है, बहुत हंसकर जी रहा है, लेकिन ये बात सच नहीं होती है। उसका मन अंदर से ही कचोटते रहता है और इसीलिए, क्योंकि उसका गिल्ट कॉम्प्लेक्स उसको खाते रहता है, और इसीलिए ऐसे लोग बहुत भगवान भगवान करते रहते हैं, बहुत दान दक्षिणा करते रहते हैं, ताकि उनका गिल्ट कॉम्प्लेक्स कम हो। इसके बावजूद वो कम नहीं होता है। अंदर से वो अपने आप की उनकी इमेज जो होती है वो हमेशा टार्निश इमेज होती है। इसलिए इसी जीवन में आखिर में हम हमारे जीवन में क्यों जीते हैं? आनंद से जीने के लिए जीते हैं। तो आप ईमानदारी से काम करते हो, किसी का बुरा नहीं करते हो, तो आपका मन बहुत क्लियर होता है, साफ होता है, आपको गिल्ट नहीं होता है, तो आप हमेशा आनंद से जी सकते हो। ये संभावना आपके जीवन में ज़्यादा है बुरा काम करने वाले व्यक्ति से भी। ये ऊपरी तौर पर जो दिखता है उस पर मत जाइए। पैसों के जरिए, बड़े बंगलों के जरिए किसी को आनंद प्राप्त नहीं होता है। ये केवल काल्पनिक आनंद हो सकता है, लेकिन सही आनंद नहीं होता है। इसलिए आप अगर प्रामाणिक व्यक्ति, प्रामाणिकता से जीना चाहते हो, लोगों का बुरा न करते हुए जीना चाहते हो और उसके साथ में पॉजिटिव एटीट्यूड्स अपने जीवन का हिस्सा बनाते हो, तो आपका पूरा अनुभव जीवन के बारे में बदल जाएगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।